तो थोड़ा वाद मिक्सब हो जाता है कोई नहीं चले consider a gun of mass capital M a gun of mass capital M carries gun of mass capital M carries carries bullet of mass small m bullet of mass small m fired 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 with velocity V with velocity V with velocity V such that such that the gun will recoil gun will recoil with velocity U with velocity U with velocity U so ये डाग्राम मैं ने लास क्लास में तुम्हे बनवाया था after firing before firing का तो एक गन है अपने पास अब क्योंकि गन मैंने पकड़ा हुआ है तो मैं मेरा बस गन पे है means मैं और गन एक isolated system का पार्ट है मैंने define किया था कि isolated system के अंदर momentum conserve रहता है isolated का मतलब है बाहर से ना कोई अंदर आ सकता है ना अंदर से कोई बाहर मैंने एक एक ग्जाम्बल रूम का लिया था और ददद सुल के सबकी जे में से लिया था so now before firing का जो momentum है वो after firing के momentum के equal होना चाहिए so momentum before firing is equal to momentum after firing correct क्योंकि isolated system है और isolated system में conserve रहता है momentum चाहिए बाद में बाद calculate करो चाहिए पहले so that's why momentum का formula mass into velocity gun का mass capital M और शुरुवात में before firing गन तो move कर ही नहीं रहा तो gun की speed को 0 ले लेते हैं plus bullet का mass small m और bullet की velocity कितनी है शुरू में 0 bullet भी move नहीं कर रहा है is equal to after firing पे बात करते हैं तो gun का mass capital M और gun पीछे के तरब recoil हुआ है U velocity so mass into velocity means M into U plus after firing में जो bullet का है वो small m into में भी बात सही है यह हो गया सारा 0 और इस side में आया M U plus small m V clear रहे इतना मेरे को निकालना है recoiling velocity U निकालना है तो इस तरब को इधर भेशता हूँ तो आजागा minus M into V this side capital M U so what is U recoiling speed is minus M V upon M is this relation clear कैसे आया तो हमने इस side में before firing देखा momentum 0 था तो after firing भी momentum 0 ही रहना चाहिए तो मैंने equate कर दिया और देखा कि U जो आएगा वो minus small m into V upon M capital M आता है अब एक चीज गौर करो प्रियांग्शू recoiling speed किसके universally proportional है mass of gun मतलब अगर मेरा क्या मकसद रहता है कि recoiling ज़ादा हो या कम हो रित्व कम से कम रहना चाहिए नहीं तो पता जाला दूसरा मरे ना मरे तुम जरूर मर जाओगे चलाने वाला आदमी घायल हो जाएगा तो चलाने वाले आदमी को recoiling ज़ादा नहीं मिलनी चाहिए that's why हमारा मकसद है U को minimize करना और U minimize तब होगा जब M maximize होगा इसलिए गन का मास को बढ़ाया जाता है गन का वजन डेड़ किलो, दो किलो, धाई किलो, दस-दस किलो तक रहते है क्योंकि इतना जादा वजन रहेगा गन का उतना ही कम उसका recoiling speed रहेगी because it is inversely proportional दूसरी जी देखो it is directly proportional to small M bullet के mass जितना कम रहेगा U उतना कम रहेगा इसलिए bullet का mass 5 gram, 10 gram, 20 gram इसलिए ही रहता है जबकि bullet gun का mass kg में रहता है यह भी एक कारण है उसके बाद negative sign यह suggest कर रहा है कि U की जो direction है वो V की direction का negative है बना bullet आगे जा रहा है तो recoil पीछे होगा negative sign negative sign suggest कर रहा है कि U का direction और V का direction opposite है V आगे जा रहा है तो U negative यहने पीछे जाएगा that's it, no doubt example 5.2 solve करो 5.2 में bullet के उपर ही question है वेकिन थोड़ा different time try करो फिर में बताता हो exercise का 19 वा question 5.19 bullet के उपर ही है इसको try करो question हो गया आप लोग गई वाला solve ए answer ठीक है, answer पीछे match करना last में दे रखा है ना हो तो बता ना पीछे देख लेगी SI unit में हमेशा करना चाहिए आपको gram वगरा भी जो दिये हूँ इसको kg में बनाया था gram में बनाया था गलत हो गया gram में यह कर दिये gram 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 हो गया बचो तो आज हम एक नई चीज़ सीखने वाले बहुत कमाल की चीज़ है Free Body Diagram FBD सुने हो कभी बड़ी कमाल है Physics की जान है FBD इसी से Mechanics के सारे Question Solve होते है मतलब अगर हम पूरी Diagram बनाने की जगे सिर्फ FBD बना ले तो Question की ज़रुद भी नहीं है अगर कोई हमें सिर्फ FBD बना के देदेगा न तो हमें पूछने की ज़रुद भी नहीं है कि निकालना क्या है We can identify हम खुद निकाल सकते हैं FBD को समझ के इसको कहते है Free Body Diagram Heading है अपना अगला Free Body Diagram numerical हो क्या नहीं वाला कोई दिक्कत तो नहीं है Problem है दिखाओ अगर problem है तो हो जाएगा घर पे ट्राइ करें न केजी अगर ग्राम का फरक दिक्कत हुआ है न तो घर पे ट्राइ कर लो नहीं समझ में आएगा तब बताना इवाँ घर से निकाल के लाना if any problem मैं देख लूँगा नेक्स प्लास में चलिए तो free body diagram को समझते हैं free body diagram FBD mechanics की जान है यह mechanics मतलब जो तुम पढ़ रहे हो laws of motion inertia distance displacement everything kinematics mechanics का mixture है kinematics में motion भी आ जाता है kinetics kinematics kinetic energy everything was motion motion का कारण क्या है that is mechanics मतलब force को study करना है that is mechanics ठीक है अभी board पर देखो FBD क्या है जैसे मान लीजिए मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर एक book रखी होई है एक table के उपर table पर एक book रखी है आम आदमी के लिए वो सिफ एक book है लेकिन मेरे लिए उस book पे लगने वाला force भी important है कौन-कौन सा force उस book पे लग रहा है क्योंकि वो book रुका हुआ है for example मालो यह किताब इस dex पे रखी हुई है यह duster इस dex पे रखा हुआ है क्यों रखा है इस पे क्या gravity तो खीच रही है ना इसको तो नीचे क्यों नहीं गया यह bench भी तो इस पे ऊपर की तरफ धक्का दे रहा हुगा every action there is equal and opposite reaction मैं जमीन को धक्का देता हूँ तो जमीन भी मुझे धक्का देता है तो मैं उपर क्यों नहीं गया इस सब को draw करना है अपने को physically यहां पर दिखाना है कि उपर क्यों नहीं गया जैसे इस book को नीचे की तरफ खीचने वाला force कौन सी होगी gravity उसका मतलब weight weight को लिखते है हम लोग mg क्योंकि formula होता है ना force का mass into acceleration force weight भी तो एक force ही है न m और g acceleration होगी acceleration due to gravity weight कितना होता है mg के equal मतलब किताब पर नीचे की direction में क्या लगेगा mg लगेगा every action there is equal and opposite reaction newton का third law मतलब इस book पे यह bench उपर की तरफ एक force लगा रहा होगा जिसे हम लोग r बोलेंगे this r is called reaction force reaction force इसको कभी-कभी n से भी लिखते है normal reaction normal reaction normal मतलब 90 degree ठीक है हमेशा ध्यान रखेंगे यह दो बाते कि normal reaction जो होता है normal reaction हमेशा is always perpendicular to the surface यह आर बार इस chapter में में यूज करूँगा कि normal reaction यानि कि r surface पे 90 degree होता है और weight यानि कि mg weight is always perpendicular to ground जमीन पे perpendicular to 90 degree होता है यह दोनों अलग-अलग बाते है जमीन और surface अलग-अलग चीज है example यह bench इस वक्त इस mobile के लिए surface है लेकिन ग्रमीन तो यह अलग है तो surface पे 90 degree होता है normal reaction और ground पे 90 degree कौन होता है weight इस वक्त मैंने यह दोनों बना दिया r और mg इस वक्त क्योंकि mg और r बराबर है इस वक्त यह बुक जो है यह कमी move नहीं करेगा तो यह diagram हमें self-explanatory है कि इस पे दो ही force लग रहे हैं कौन-कौन सी gravity normal reaction वैसे एक force और लगेगा friction force surface और इसके बीच में that is F और क्योंकि बुक रुका हुआ है static friction static मतलब रुका हुआ friction भी हम लोग आगे पढ़ने वालें कई type के होते हैं तो कोई बुक अगर रुकी हुई है कोई चीज रुकी हुई है तो कौन सा friction static friction तो यह तीन forces इस वक्त इस पे काम कर रहे है understand चलिए एक और एक FBD में लेता हूँ एक inclined surface है ऐसा माल लीजे कि यह theta degree बना रहे हूँ इस पर एक object रखा हुआ है अब पहली चीज इस पे downward लगेगा force और weight किस पे weight होता है 90 degree पढ़ो weight is always perpendicular to ground तो ground तो यह वाला है यह तो surface है उस पे 90 degree surface उठा हुआ है ground पे theta degree बस समझा रहे है तो 90 degree आपका weight होगा किस पे ground पे 90 होगा this is mg अब रही बात normal reaction की normal reaction कहा होता है perpendicular किस पे होता है surface पे surface तो यह है तो इस पे 90 degree आपको बनाना पड़ेगा यह normal reaction normal reaction होता है तुम जमीन को धक्का देतो तो जमीन बदले में पे normal reaction normal मतलब 90 degree reaction मतलब action reaction मतलब वो उल्टा तुम पे लगा रहा है clear मैं दुबारा समझा रहा हूँ weight हमेशा perpendicular ground पे होता है मैंने ground पे 90 खीचा है और normal reaction हमेशा surface पे 90 होता है surface मेरा इस वक्त यह बाला है तो इस पे 90 degree यह खीचा मैंने चीक है अभी यह diagram मुझे बता रहा है कि यह balance नहीं हो रहे balance तो equal होता और positive होता उपर नीचे की सा तो balance होता लेगर इसमें क्या यह तो इदर कीच रहा है इसके opposite में मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा weight नीचे कीच रहा है तो यहां पर आता है vector resolution मैंने तुम्हे जब सिखाया था projectile motion तो बताया था, theta के तरफ वाला component, cost component और जिदर theta नहीं है उदर, sign component तो आप इसके दो component बनाईए, एक ऐसा, एक ऐसा, इस R के में component बना रहाँ, अगर ये theta है वज़े, तो ये भी theta होगा, alternate angle, if it is theta, this is 90 minus theta और ये वाला फिर से theta, match चल रहा है, देखो यह 90 है, पूरा अगर यह theta है तो यह बचा हुआ 90 minus theta होगा पूरा 90 था तो अब यह इधर का फिर से यह वाला 90 है पूरा, अब यह सोचो ज़़ा यह वाला, यह और यह यह 90 है अगर यह 90 minus theta है तो पूरे मैंसे कितना होगा, 90 मैंसे माइनस कर दो 90 माइनस थीटा so it is 90 माइनस 90 माइनस माइनस प्लस थीटा कटके कितना आ गया इसलिए यहाँ पर थीटा पुरा mathematics चल रहा है मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं सुनो एक inclined surface है उस पर एक object रखा हुआ है ऐसे 90 degree ground पे हमेशा होगा 90 degree कौन उसका weight यह angle थीटा पे उठा हुआ है surface पे 90 degree होगा normal reaction 90 degree on surface तो मैंने किया मिलको दिख रहा है कि इस mg को balance करने वाला उपर कोई नहीं है इस r को balance करने वाला नीचे कोई नहीं है इसलिए मैंने को resolution करना था तो resolution होता है मेशा एक parallel to ground और एक perpendicular to अगर यह थीटा है बचे तो यह भी थीटा होगा क्योंकि यह पूरा 90 है तो यह बचा हुआ 90 माइनस थीटा होगा और यह surface पे यह वाला अब इसमें हाँ 90 है ना परपेंडिक रहना आ तो यह थीटा तो यह थीटा तो यह थीटा इस तरीके से मैंने resolution किया था understand यह थोड़ा सा घजमच हो जाता है अगर इसलिए मैं direct एक बार फिर से बना दे रहा हूँ बड़ा तुम समझ गे ना कैसे हुआ मैं थोड़ा सा अब साफ बना देता हूँ उसको वो वाला मर कर दे न यह थीटा हो गया इसके यह object हो गया perpendicular to ground क्या होगा इसका weight ग्राउंड के perpendicular और perpendicular to surface normal reaction इसके दो component मैंने बनाए एक horizontal एक vertical क्योंकि यह थीटा तो यह भी थीटा यह 90-thीटा अगे इन यह थीटा तो इधर हो गया r cos थीटा और इधर थीटा नहीं तो यह क्या हो गया r यह दो component बन गए clear चीक है अच्छा इस पे लगेगा frictional force भी ऐसे क्योंकि यह नीचे जाने की कोशिश करेगा तो friction force भी इसको ऐसे लगाएगा static friction मालो अगर यह रुका नहीं है इस तरीके से सारा FBD बन गया जैसे यह surface अगर इंक्लाइंट पर मैंने कुछ रखा तो वह ऐसे फिसल के गिरेगा ना नीचे की तरफ तो friction हमेशा motion का पोस करता है अगर यह object ऐसे गिरेगा तो friction पीछे लगेगा इसलिए फ्रस को मैंने ऐसे बना है gravity की गिरे से weight लगता है mg लगा दिया था already तो यह सारे force मैंने इसके उपर बना दिया diagram पे इसी को FBD बोलते free body diagram it is self-explanatory यह बताता है कि मेरे पे क्या-क्या force लग रहे है understand draw this उसमें गए हो पहाडो पे पहाडी side जाए उत्राखन शिबला, मनाली ऐसा कोई जगा है पहाडो side वैश्दो देवी, उल्टी हुआ था किसी को हुआ था जो तुम़ारे साथ गया था वैश्दो देवी पैसा केस नहीं मिल रहा है मुझे पता नहीं वैश्दो देवी प्राड़ जाता नहीं है मैं कभी गया नहीं है इसे तो finalement मनाली गयो उल्ट्या हुई तो height पे gravity change होती है, g की value height के साथ change होती है, इसके कारण तुम्हारा weight बदलता है, इसके कारण तुम्हारा weight बदल जाता है, ओके ये चचलो सब लोग पहाड पे नहीं गए हैं, लेकिन क्या तुमने जूला जूला है, राम जूला होता है वो बड़े वाला गोल वाला, जूले ह तो रितु उस वाले पे जूला है, नाव वाले पे, इस पे तो जूला है ना, तो अब जाड़ा आते हैं इस पे क्या होता है, तो जब तुम जूला पे, जैसे राम जूला पे ऊपर गए, तो ऊपर जाने पे तुम्हारा weight बढ़ता है, तुम्हें यकीन ना हो, तो एक wedding weighing machine थां भरी खरीदो उसको रखो जुला पे और उसको बूलो चल भाई आज एक्सपेरिमेंट करेंगे जुले वाले को बोलो कि तुम जुला हो तुम्हें मैं स्पीड बढ़ाने को बोलू तब बढ़ाना जब घटाने को बोलो तो घटाना move करो वो जलाएगा उपर तुम देखो कि तुम्हारा वजन अगर 50 kg है तो तुम्हें दिखेगा वो 52 kg हो गया और जब वो उपर से नीचे आ रहा होगा तो तुम्हें तुम्हारा वजन दिखाई देगा 46-47 मतलब decrease करेगा उपर से नीचे आने में घट रहा है और नीचे से उपर जाने में बढ़ रहा है तुम्हारी बॉडी के साथ खिलवार हो रहा है और इस चीज को experience तुम्हारी बॉडी के हर सेल करते हैं और सेल खुछ तो सेल के पास दिमाग होता नहीं तो सेल को या करेगा अप को क्या करेगा तो वो हर्ट को बोलेगा हर्ट भाई बढ़ा दो अपनी बीट्स धरकन बढ़ा दो ताकि यह रुख जाए इसको डराओ बढ़िया से तो जब तुम्हारे साथ ऐसे continuous weight बढ़ना weight घटना weight घटना चलता है तो तुम्हारे heart beat बढ़ने शुरू हो जाती है इस तुम्हारा control नहीं है it is involuntary action खुद बखुद हो रहा है क्यों हो रहा है क्यों हो रहा है क्योंकि brain ने signal दिया उसको कि body के साथ कुछ खिलवार हो रहा है इसको सजित कर दो इस आर्मिको नुकसान है अगर कोई pregnant है अगर कोई बुड़ा है अगर कोई बच्चा है heart attack आ कि तुम्हारा heart beat इतना जादा बढ़ रहा है तुम्हारी body is capable नहीं है उतने muscles उतने strong नहीं है तो रहा हो रहा है मैं खुद द्यगब जो हो रहा है मैं नहीं चड़ता कभी उस पे एक बार मैंने कहा कि चलो चलो यह वाला में तो दिक्कत होता है मुसको पहली बार में चड़ बैठा जब उपर जागे जब नीचे आया तो मैंने शुरूख किया गाली देना उसको जाला रोक तू रोकेगा कि पिटेगा जैसे जैसे speed बढ़ रही है वैसे गालिया बढ़ रही है बहुत वह सुनता है उसको लग रहा है मुझे मजा रहा है वह और speed बढ़ा रहा है धी यही चीज पाहडों पे होता है जब हम लोग 11 अधे में तो मेरे स्कूल से तूर गया था अभी तूम लोग के स्कूल से भी तूर जाएगा तो चाय वाली स्टोरी भी है उससे बहुत सारी स्टोरी थी मेरी तो हुआ यह कि हवारी क्लास में जितने बच्चे थे सभी लोग दे उल्टी, दे उल्टी, उल्टियों का मौसम शुरू हो गया था, वॉमिटिंग ली वॉमिटिंग, एक लड़की थी दिव्या नाम की, उसने तो अगले वाले को स्नान करा दिया पूरा, जब हो गया था बहुत, बिचारा क्या करें, वो कुछ क्या भी नहीं सकता, क्योंकि उसने भी किया था, है ना, तो एकदम गर बढ़ता, लेकिन मैं राम और हरीश, हम तीन दोस्त, हम लोगों ने टेबलेट खा रखी थी, because we know that हमारी वेट के साथ खिलवार होने वाला है, so हमें वोमिटिंग हो सकती है, हम तीनों ने टेबलेट खा ली थी, हम तीनों ही बस मे बचेते हैं, even driver भी उल्टी कर रहा था, so driver भी दे, पिशकारी मार रहा है खिड़कियों पर, ऐसा भी हालत हो रखिए, बहुत बुरी हाला, everything is because कि तुम्हारी वेट के साथ खिलवार हो रहा है, यही हमें अगला topic में पढ़ना है, next topic is कि हम लोग lift में सवार होंगे एक वेइ किसी का एक्जामपल लेते हैं, इस प्वेंट में इस प्वेंट में मेरे weight 60, weight decrease कर जाएगा, जैसे जैसे उपर जाओगे weight decrease करेगा, जी, g की value कम होती जाती है, मतलब change होती जाती है, basically, decrease करेगा, g की value upside decrease, g की value downside decrease, it is maximum only on the surface, that is 9.8, negative कहां लेते हैं, g की value 9.8, अगर तुमने motion उल्टा किया तो vector quantity है, इसलिए हम लोग sign question करने के लिए negative लेते, अगर उपर फेका है तो negative, नीचे फेका है तो positive, नहीं, मैंने ऐसा कभी नहीं सिखाया, तुम्हारी teacher पका सिखाये होंगे, है न, वो लोग सिखाते है, मैं मैं ऐसा नहीं सिखाता है, मैं बोलता हूँ, it's a vector quantity, it's our choice, हम क्या लेना चाहते है, उसी style से मैं question कराता हूँ, तुम्हारा हूँ, समझ आजएगा, मैं करता है, क्या हूँ कि gravity नीचे खिछता है, मैं उसका opposite जा रहा हूँ, तो negative, और अगर gravity नीचे खिछ रहा है, मैं भी नी an elevator, यह heading है, किसका definition, हाँ, definition तो है, एक side में definition भी लिख दो उसका, side में कहीं लिख लो, शोटा सा, it is a diagram, it is a diagram in which, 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 all the forces, in which all the forces, all the forces, which acts on the body, all the forces which act on the body, और रप्रेस्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर्टेर् चलिए अब इस पर आईए देखो एक एलिवेटर है एलिवेटर मतलब होता है लिफ्ट ये एक लिफ्ट है उस लिफ्ट में मैं जाके खड़ा हो गया एक्सपरिमेंट करने इसलिए मेरे पैरो के नीचे कह रहेगा वेइंग मशीन लेके मैं खड़ा हूँ उसमें वेट मेजर करने की क्या होता है मेरे साथ पहला केस मैं लेता हूँ मचो यूनिफॉर्म डाउनवर्ड यूनिफॉर्म मौशिन डाउनवर्ड मतलब सिन लेखे तरह यूनिफॉर्म सिटी से जा रहा है मतलब यूनिफॉर्म सिटी का मतलब होता है वेलोसिटी से मतलब अक्सपिट यूछा लायँ कर रहा है athari नहीं केस्पन बीन मोस्ति लिफ्ट जितरी बतुम लोग बेखते हो मौल में या जही भी बिल्डिंग्स में उन सभी में यूनिफॉर्म मोशन ही होता है उसमें तुम्हें तुम्हारी वेट के साथ कोई खिलवार महसूस नहीं होगा अराम से बैठे हैं एक नॉर्मल जो लिफ्ट होती है मौल में लगी हुई या मैट्रो में लगी हुई उसमें जाके खड़े होना है नीचे पैरों के नीचे एक वेइंग मर्शीन रखना है यह चेक करने के लिए कि मेरा वेट चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है जो वेट हम लोग वेइंग मशीन पर देखते हैं that is apparent weight उसे हम लोग apparent weight बोलते हैं वेइंग मशीन के weight को ठीक है प्रयांचो तो यहां पर नॉर्मली जो ज्यादा तर जो लिफ्ट होते हैं उसका uniform velocity होता है मतलब वो accelerate नहीं करता constant speed से नीचे आता है इसलिए में मेजर पता नहीं चलता weight ठीक साथ मतलब weight जरूर सेम होगा यह चीज़ मैं प्रूफ कर रहा हूँ यहां पर कैसे सेम होता है एक्सेलेशन 0 क्लियर है uniform velocity मतलब acceleration 0 अब बनाते हैं FBT तुम पर downward direction में क्या लग रहा होगा weight gravity की वेए से तुम्हारा weight mg और weighing machine पर तुम पर भी force लगाएगा what normal reaction आर इसके अलावा और कोई force नहीं है एक्सेलेशन जीरो एक्सेलेशन का होता है speed बढ़ नहीं रहा एक्सेलेशन अगर 0 है तो speed बढ़ नहीं रहा है uniform speed है uniform downward कर रहा है uniform motion अब लिफ्ट में आते हो ना वो लिफ्ट में uniform acceleration 0 होती है वह लगती है ना अभी वह भी बढ़ेंगे वह फोर्स नहीं तो उम्हारा weight खीच रहा है तुम्हारा weight बढ़ बढ़ जाता है इतना clear पहला अब जड़ा देखो move किदर कर रहा है चाहिए downward मैं तुमसे एक चीज़ कूछता हूँ अगर पांच किलो का एक box है उस पर मैं इदर से 10 newton से force लगा रहा हूँ और प्रियानशुत तुम में इदर से 8 newton का force लगा रहा हूँ tell me box किदर जाएगा मेरे force की तरफ जाएगा इदर कितने की value से 2 newton कैसे पता 10 minus 8 किया तुमने बड़ा force minus छोटा force किया तब जाके क्या मिला net force मिला करेक्ट है यही concept यहां लगा हूँ क्योंकि motion जिदर जाता है definitely वो force बड़ा है मैं बड़ा force mg को माल लेता हूँ तो बड़ा force mg minus छोटा force कौन आर बड़ा force minus छोटा force बड़ाबर net force अब net force according to second law of motion mass into acceleration होता है correct है f equal to ma newton का second law तो mg minus r बड़ाबर m में now according to this question it is uniform downward acceleration 0 है means we can put here 0 so mg minus r बड़ाबर 0 so what is r r बड़ाबर mg mg जो है यह है actual weight और r जो है it is called apparent weight मतलब इस पहले derivation से मुझे यह पता चला कि जब lift uniform जाता है downward तो apparent weight किसके equal होता है actual weight के मतलब तुम्हारे weight के साथ कोई दिक्कत नहीं है तुम्हारा weight constant ही चलेगा अगर uniformly आता है नहीं होगा normally lift में नहीं होगा लेकिन अगर lift बहुत तेजी से उपर जा रहा है या बहुत तेजी से नीच आ रहा है मतलब अगर accelerate कर रहा है तब तुम्हारा weight change हो जाएगा decrease या increase यह पहला case है जिसमें weight change नहीं होता कब जब uniform motion करेगा downward apparent weight वो होता है जो weighing machine बताता है apparent का मतलब क्या जो सच में नहीं है वो तुम्हारा इस planet पर मालीजे मेरा weight इस planet पर 100 kg है लेकिन चांद पर जाके 1-6 हो जाता है ना यह तो पढ़ा है ना actual weight कौन सा है जो अर्थ पर तुम्हारा weight है वो actual weight है जो gravity की वज़े से नॉर्मल ही तुम्हारा weight है that is actual weight बट उस खेल के कारण उस lift के कारण जो weight होगा that is called apparent weight no doubt on this gravity जो downward लगाता है वो तुम्हारा force हो गया gravity का force हो गया mass into acceleration mass to ml लेकिन acceleration gravity का G होता है इसलिए mg लगाते है that is weight our normal reaction जो जमीन तुम पे लगाएगा तुम weighing machine पे जो weight लगाते हो ना वो actual weight लगाते हो mg weighing machine जो तुम पे लगाते है वो normal reaction लगाता है apparent weight इसी के base पे weighing machine हमेशा apparent weight measure करता है जो इसमत कुम्हारे इस planet पे है net force mass into acceleration जो net लगेगा इस पे और मैंने net इस पे देखा कि कोई force ही नहीं लगेगा जो कि acceleration जीरो ही हो गया उतार ये इसको है ना मज़ेदार topic अभी देखते हैं weight बढ़ाते हैं और गटाते हैं अपना mass को formula का होता है mass को formula का होता है mass का mass का mass तो value है m formula नहीं है इसके लिए Einstein ने एक relation दिया था लेकिन अपने syllabus में नहीं है m equal to m not under the root 1 minus v square by c square according to Einstein mass यसा होता है velocity के साथ change करता है बट इसकी जुरुत नहीं अभी आप्लाइड फिजिक्स मुश्किल क्या है सब जो नहीं आता वो मुश्किल जो सीख लिए आसान इस वक्त नॉर्मल केस में अक्ट्वल है बस इससे आगे हम लोग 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 लास देखेंगे motion बढ़ाना घटाना वाला अभी कले इतना रखते है क्योंकि अभी velocity नहीं है उसमें velocity मतलब uniform है same velocity velocity चेंज नहीं कर रहा है इसलिए acceleration 0 हुआ